हेलो डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हैं कि आपको एकदम मस्त दिख रहा होगा, फुल एचडी में दिख रहा होगा। तो साथियों, आप देख रहे हैं अपनी प्रीमियम क्लास। आपको पता है कि इसमें से कुछ वीडियो यूट्यूब पे डेमो के रूप में भी पब्लिश हो जाते हैं। तो आपसे निवेदन है क्लास को पूरा एंड तक देखना और अच्छे से देखना प्यार से, बिल्कुल सब कुछ समझ में आएगा, हमारी पूरी जिम्मेदारी होगी, गारंटी होगी। आगे बढ़ते हैं। इसके पीछे आपने अभी तक दस चैप्टर पढ़ लिए हैं। आज हम ग्यारहवां चैप्टर पढ़ेंगे और ग्यारहवां चैप्टर में आपको पता है क्षेत्रफल और परिमाप पढ़ने वाले हैं। इसके पीछे के चैप्टर में हम लोगों ने पढ़ लिया है, क्या क्या पढ़ा है? त्रिभुज और कोण वगैरह पढ़ा था ना पिछले चैप्टर में। तो आज हम बात करेंगे क्षेत्रफल और परिमाप। तो हम लोग बहुत ही संतुष्टि से, बहुत ही आराम से, प्यार से पढ़ेंगे आखिर ये क्षेत्रफल क्या होता है और परिमाप क्या होता है। दोनों के बारे में हम बहुत ही गहराई से समझेंगे और अच्छे से समझेंगे। ये देखो, जैसे कि मैंने इधर साइड में एक फिगर बना दिया, यहाँ पे देखो ये मैंने बना दिया, ठीक है। ये क्या है? एक आयत है, या फिर ऐसा समझ लो एक आयताकार कोई पार्क है, या फिर कुछ भी आप समझ लो, ठीक है। अब देखो, मतलब समझना, जैसे हम लोग अपने दैनिक जीवन में बहुत सारी चीज़ें प्रयोग करते हैं, उनमें से काफ़ी कुछ चीज़ें भी होती हैं जिनमें आपका जो है ढेर सारा मतलब यूज होता है, बहुत सारी चीज़ें होती हैं जिनमें मतलब नहीं होता, ढेर सारी चीज़ें अलग-अलग प्रकार की होती हैं। फ़ोन उधर साइड में देखो, वहाँ रखा होगा, या फिर नहीं मिले तो वही करो जो कर रहे हो, ठीक है। चलें आगे। तो अब मतलब समझना जो हो रहा है वो चीज़ देखो, आयत समझिए, इसमें हम लोगों को क्या करना है, हम लोगों को सीखना है। क्या सीखना है? कि आयत का प्रयोग कहाँ होता है। ओ सॉरी यार, डिस्टर्ब बीच बीच में हो जाता है कभी कभी। मतलब क्षेत्रफल का प्रयोग कहाँ होता है और परिमाप का प्रयोग कहाँ होता है, ये चीज़ें समझना है, ध्यान से देखो साथियों। जैसे मान लो कि ये एक मैदान है, क्या है ये? मैदान है। आप समझ लो पार्क, पार्क आप सभी जानते हो, पार्क में घूमे होंगे, अगर छोटे बच्चे हैं तो मम्मी पापा के साथ घूमे होंगे, अगर बड़े हो गए हैं तो उसके साथ घूमे होंगे, समझ रहे हो ना। देखो यहाँ पे ये क्या है, एक मैदान है, हम इसको मान रहे हैं। अब क्या ये मैदान है, ये आयताकार मैदान है या पार्क है? अगर आपको ये बताना हो, कोई आपसे पूछे या हम ही आपसे पूछें कि ये बताओ बच्चा ये क्या है, ये एक मैदान है और ये इसकी बॉर्डर है, दीवार है, मतलब मैदान की क्या है, दीवार है, किनारे किनारे वाली बाउंड्री है। और हम ये कहें कि भैया हमें क्या करना है, इसके चारों तरफ, इसके चारों तरफ तार बांधना है, बाड़ लगाना है। बाड़ मतलब जान रहे हो, जैसे ये मैदान पार्क की जो बाउंड्री है उसके पीछे खंभा गाड़ गाड़ के वह ऐसे तार लगा देना है कि कोई भी जानवर दीवार तक ना पहुंच पाए, जिससे कि वो दीवार पे नुकसान ना पहुंचाए।
आप समझना, यहाँ पर आपको परिमाप का यूज़ करना पड़ेगा। मतलब जो आप बाड़ लगाओगे या रस्सी लगाओगे किनारे किनारे, आप दुकान पे जाके ये नहीं बोलोगे कि हमें बाड़ लगाना है तो इतना जो है क्षेत्रफल की रस्सी दे दो, नहीं, आप क्षेत्रफल की नहीं, वहाँ पे बात करोगे सीधा सीधा मीटर की कि हमें पार्क के किनारे किनारे बाड़ लगानी है, हमें क्या के लेना है, रस्सी लेना है, मतलब बाड़ लगाने के लिए। तो अगर हम किसी मतलब वस्तु या एक प्रकार से क्षेत्र समझ लें, जो भी समझिए आप इसको, मैदान जैसे मैंने आपको एग्जांपल बताया, उसके अगर सिर्फ किनारे किनारे की बात करें तो वहाँ पर परिमाप का यूज होता है, ठीक है। और अगर हम बात करें कौन सी, अगर हम बात करें, यहाँ पे ध्यान से सुनो आप लोग, वो कौन सा कि आ, ये मैदान है, इसमें हमें क्या करना है भाई, ये बड़ा सा मैदान है, इसमें मान लीजिए कि हमें घास की दवा छिड़कना है। देखो पार्क वगैरह में कभी-कभी बहुत सारी घासें उग जाती हैं, तो हमें क्या करनी है, उसकी दवा छिड़कनी है उसमें। तो दवा छिड़कने के लिए अगर दुकान पे जाएँगे तो दुकान वाला पूछेगा कि भैया जो आप दवाई डालोगे कितने क्षेत्र में डालोगे, मतलब कितना एकड़ में डालोगे, कितना हेक्टेयर में डालोगे, ये चीज़ वो पूछेगा ना। तो यहाँ पर आप क्या करोगे, फिर यहाँ पर आप दुकानदार को आप बताओगे कि जो हमारा मैदान है या पार्क है ये इतना वर्ग मीटर है, या फिर जिस भी आकार का रहेगा, ठीक है, और उसी अकॉर्डिंग आप वहाँ से दवा लाओगे और फिर दवा का जो है छिड़काव करोगे मैदान में। तो यहाँ पे क्या करोगे इसके लिए, इसके लिए आपको क्षेत्रफल की जरूरत होगी। यानी अगर इस पूरे मैदान में घास उग गई है और आपको घास खत्म करना है, घास की दवा ला के डालना है, आपको पता है किसान लोग खरपतवार की दवाई डालते हैं अपने खेतों में, तो इसके लिए आपको क्या चाहिए, इसके लिए आपको इस मैदान का क्षेत्रफल चाहिए। आप जल्दी से कमेंट करके बता दो अगर आप इस वीडियो को यूट्यूब पे देख पा रहे हो या फेसबुक पर डेमो के रूप में, क्या आप समझ पाए कि क्षेत्रफल का प्रयोग कहाँ होता है और परिमाप का प्रयोग कहाँ होता है? समझ पाए ना, दोनों में अंतर समझ पाए कि कहाँ कहाँ यूज होता है किसका? चलो ठीक है, फिर आगे बढ़ते हैं, चीजें समझते चलो अच्छे से, अगर कोई समस्या है तो बता देना, ठीक है, ओके है ना सब कुछ। अब एक कहानी सुनो, स्टोरी, क्योंकि हमें आपको बहुत डिटेल में समझाना अच्छे से। अगर नहीं टाइम है आपके पास, आप जल्दी से जल्दी सीखना चाहते हो तो आप वीडियो को थोड़ा स्किप कर लो, चार पाँच मिनट आगे सुनो, ठीक है, नहीं तो सुन लो, देखो काम की चीज़ है। क्षेत्रफल और परिमाप का हमारे जीवन में क्या महत्व है, इससे संबंधित एक छोटी सी स्टोरी बच्चों वाली आप सुन लो। रविशंकर ने एक चित्र 60 सेंटीमीटर लंबा और 20 सेंटीमीटर चौड़ा एक आयताकार सीट पर बनाया। जब मनु ने 40 सेंटीमीटर लंबाई और 35 सेंटीमीटर चौड़ाई वाली एक आयताकार सीट पर बनाया। हाँ, मतलब समझो कि यहाँ पे अब दोनों में बना के भी दिखा देता हूँ। भैया दो स्टूडेंट हैं, एक का नाम है रविशंकर और दूसरी का नाम है मनु।
दोनों ने क्या किया, एक आयताकार सीट लिया और उस पर वो कुछ बना रहे हैं। दोनों का मतलब समझना यहाँ पर, दोनों का मतलब समझना कि हमारे जीवन में क्या प्रभाव पड़ता है, यानी जीवन में हमारे क्या यूज़ है इसका। क्षेत्रफल और परिमाप हम किताबों में तो पढ़ा करते हैं, लेकिन ये किताबी पढ़ाई का हमें प्रयोग कहाँ करना लाइफ में, वो चीज़ के लिए आप देखो समझो। यहाँ पे क्या कहा कि रविशंकर ने एक चित्र 60 सेंटीमीटर लंबा और 20 सेंटीमीटर चौड़े आयताकार पेपर पर बनाया। किसने बनाया? रविशंकरवा ने बनाया भैया। देखो यहाँ पे ये 60 सेंटीमीटर और ये 20 सेंटीमीटर। जबकि कह रहा है मनु ने 40 सेंटीमीटर लंबाई तथा 35 सेंटीमीटर चौड़ाई वाले सीट पर बनाया। और क्या बनाया इन लोगों ने? एक चित्र बनाया है। मान लो तोता बनाया इन लोगों ने। हाँ, इसकी जो चौड़ाई थी वो 35 थी और लंबाई जो है वो कितना है? लंबाई 40 है। देखो यहाँ पे मतलब समझो मैं एक एटलीस्ट इसको मान रहा हूँ, बाकी अगर नापोगे तो रियल में कुछ और होगा, वो बात अपना किनारे कर दो, केवल समझो बस। यहाँ पे समझो मतलब की बात। आगे कह क्या रहा है वो चीज देखो। ये दोनों बच्चे हैं, ये भैया रविशंकर का चित्र है, किसका है? रबिया का है ये, और ये मनु का है। हाँ अब समझो, रविशंकर ने एक चित्र 60 सेंटीमीटर लंबे और 20 सेंटीमीटर चौड़े आयताकार सीट पर बनाया, एक चित्र बनाया, जबकि मनु ने 40 सेंटीमीटर लंबे और 35 सेंटीमीटर चौड़े आयताकार सीट पर एक चित्र बनाया। दोनों को अलग अलग फ्रेम तथा लेमिनेशन कराना है। बहुत अच्छा एग्जाम्पल है, जैसे अभी मैदान वाला बताया वैसे ये भी है। दोनों को अलग अलग फ्रेम तथा लेमिनेशन कराना है। अब आप लोग इसको अच्छे से जानते हो, फ्रेम और लेमिनेशन में क्या अंतर है, जानते हो कि नहीं? लेमिनेशन कराया जाता है किसमें और फ्रेम। फ्रेम का मतलब आप ये समझ लो, आ, अभी मैं दोनों चीज का एग्जाम्पल आपको दिखा के तभी समझाऊँगा, आप बिल्कुल भी टेंशन मत लेना। आ, देखो मैं दोनों चीज ला के आपको दिखा रहा हूँ, ठीक है। देखो मैं दिखा देता हूँ कुछ डॉक्यूमेंट वगैरह। ये देखिए, जैसे कि फ्रेम और लेमिनेशन का मतलब समझ लीजिए, इधर साइड में दोनों को क्या करना है, अलग अलग फ्रेम और लेमिनेशन कराना है। लेमिनेशन का मतलब ये हो गया, जैसे ये एक पेपर है, डॉक्यूमेंट है, इसके ऊपर पूरा पॉलीथीन चढ़ाई जाती है, पन्नी, आप समझ रहे हो, मतलब हर जगह चढ़ेगा इस पे, हर जगह चढ़ेगा, मतलब कहीं बाकी नहीं रहेगा। पीछे से फिलहाल कोई मतलब नहीं हमारा, क्योंकि आयताकार अगर सीट है, अगर कोई चित्र बच्चा बनाएगा तो वो ऊपर ही बनाएगा, ये नहीं कि इसके पीछे भी बनाएगा, ऊपर ही बनाएगा, एक ही साइड बनाएगा ना। तो लेमिनेशन पूरे पेपर पे आगे कराना है, ठीक है। और फ्रेम का क्या मतलब होता है, देखो फ्रेम का ये मतलब होता है कि जैसे मान लो एक प्रकार से आ, फोटो तो यहाँ पे फिलहाल दूर है, ये तो मैं आपको दिखा देता। जैसे देखो ये ये क्या है? ये एक यूट्यूब का क्रिएटर अवार्ड मिलता है यूट्यूब की तरफ से, वो चीज़ है। अगर हम इसको फ्रेम में करवाएं तो फ्रेम का मतलब आप जान लो किनारे किनारे मतलब बाइंडिंग टाइप का हो जाएगा, उसमें क्या है, ये फ्रेम हो जाएगा। तो फ्रेम केवल किनारे किनारे होगा, मतलब आप ऐसे समझ लो कि फ्रेम कराने का मतलब इसका आपको क्या करना है, परिमाप निकालना है। क्या करना है आपको, परिमाप निकालना है। जैसे मैं आपको एक एग्जाम्पल के लिए दिखा दूं और भी आ, सबसे अच्छे से आप समझ जाओ। देखिए ये एक माता रानी की तस्वीर है, माँ सरस्वती की। आप इसमें देख रहे हो फोटो अंदर में है ना, फोटो अंदर में है, लेकिन इसमें फ्रेम लगा है। फ्रेम मतलब ये जो आप देख रहे हो ये स्ट्रक्चर जिसमें ये रुका हुआ पूरा फोटो, भाई फोटो तो केवल अंदर में है, ये जो स्टील या लोहे का लगा किनारे किनारे ये क्या है, ये फ्रेम है। कुछ समझ में आया? मतलब ये फ्रेम कुल नहीं है बीच में कि हर जगह है, लेकिन किनारे किनारे है ना। लेकिन जो लेमिनेशन वाली बात है वो क्या है, लेमिनेशन तो कुल है पूरे पे। कुछ समझ में आया? तो भैया जहां लेमिनेशन की बात हो रही है वहां हम इस इस डॉक्यूमेंट का क्या निकालेंगे, क्षेत्रफल निकालेंगे। मतलब हमें पैसा ज्यादा देना पड़ेगा, मतलब क्षेत्रफल के अकॉर्डिंग। लेकिन अगर फ्रेम की बात करें तो फ्रेम केवल किनारे किनारे है। दोनों में अंतर समझ गए ना, फ्रेम और लेमिनेशन में। अब आगे कहानी पढ़ते हैं क्या है, आगे देखो कहानी पूरा समझना अच्छे से। दोनों को अलग अलग क्या करना है, लेमिनेशन तथा फ्रेम करवाना है। कह रहा है कि यदि फ्रेम कराने का खर्चा तीन रुपया प्रति सेंटीमीटर हो और लेमिनेशन कराने का जो खर्चा है आ, हाँ सबसे पहले फ्रेम तथा लेमिनेशन कराना है। यदि फ्रेम कराने का खर्चा तीन रुपया प्रति सेंटीमीटर हो तो कौन से चित्र को फ्रेम कराने के लिए अधिक रुपए खर्च करने पड़ेंगे? अभी फ्रेम की बात हो रही है, ओनली फ्रेम की, ठीक है, सिर्फ फ्रेम की बात हो रही है। फ्रेम का मतलब आप समझ गए, यानी इसके जो चित्र बना है किनारे किनारे हमें ये बाइंडिंग की तरह कराना है, जैसे अभी मैंने दिखाया फोटो में, हाँ सरस्वती जी के फोटो में दिखाया ना, इस पे क्या कराना है, किनारे किनारे फ्रेम करवाना है। इस पे कह रहा है कि यदि फ्रेम कराने का जो खर्चा है वो तीन रुपया प्रति क्या है, तीन रुपया प्रति सेंटीमीटर square है, तीन रुपया प्रति सेंटीमीटर square है, तो किसमें ज्यादा खर्चा आएगा? जल्दी से सभी बता दो फटाफट, रविशंकर वाले में ज्यादा आएगा या मनु वाले में आएगा? इसको आप कैसे कैलकुलेट करोगे? देखो भाई सीधी सी बात है, इस आकृति का परिमाप निकालोगे बच्चा, पेरीमीटर निकालोगे, इसका भी पेरीमीटर निकालोगे, क्षेत्रफल नहीं निकालोगे किसी का। क्यों? क्योंकि फ्रेम तो किनारे किनारे लगाओगे ना, ऐसा तो नहीं इसको लोहा से ढक दोगे पूरा, नहीं ना। जैसे मैंने अभी देखी है, ये दिखाया ना, फ्रेम किनारे किनारे लगता है ना, ऐसा नहीं कि पूरा फोटो ही छाप दिया जाए, मतलब छुप जाए उसी में, नहीं ना, फ्रेम का ही मतलब होता है ना, ठीक है, किनारे किनारे की बात हो रही। तो हम क्या करेंगे, इसका परिमाप निकालेंगे, और ये आयताकार है या वर्गाकार है, कुछ भी है, छोड़ो जाने दो, परिमाप निकालने का एक आसान सा तरीका समझ लो बिना किसी सूत्र से। किसी भी आकृति का परिमाप निकालने के लिए उसके चारों भुजाओं को जोड़ दिया जाता है, ठीक है, चारों भुजाओं के जोड़ को ही क्या कहते हैं बचवा, परिमाप कहते हैं बाबू। तो चारों भुजाओं को जोड़ना, ये चालीस है और फिर ये पैंतीस है और फिर ये भी चालीस होगा चूंकि आयताकार है, और फिर ये भी पैंतीस है चूंकि आयताकार है, तो आयत में क्या होता है, आमने सामने की भुजाएं आपस में बराबर होती हैं। इनको जोड़ लोगे पैंतीस पैंतीस सत्तर हो जाएगा, और ये कितना हो जाएगा चालीस चालीस अस्सी, अस्सी सत्तर एक सौ पचास ना, ये कितना हो गया बचवा एक सौ पचास सेंटीमीटर हो गया। इस तरह से इसका भी परिमाप निकाल लो और फिर तीन से गुणा करके खर्चा निकाल लो, और फिर आपको पता चल जाएगा कि किसमें ज्यादा खर्चा आएगा। यहां से आप ये समझ जाओगे कि आयत और आयत नहीं, मतलब परिमाप और क्षेत्रफल का हमारे जीवन में क्या प्रयोग होता है, मतलब क्या महत्व है उसका, क्योंकि ये काम कभी न कभी आप भी किए होंगे, चाहे फोटो में फ्रेम लगवाए होंगे या कोई आपका बूढ़ा बुजुर्ग रहा होगा जो स्वर्ग सिधार गया होगा, उनकी तस्वीर में भी लोग फ्रेम लगा के घर में लगवाते हैं। हाँ, भगवान ना करे ऐसा ना करना पड़े, लेकिन हाँ करना पड़ता है क्योंकि दुनिया का रूल है ये, है ना। देखो लेमिनेशन भी आप कराए होंगे डॉक्यूमेंट में, इसका क्या करोगे, परिमाप, परिमाप इसका निकालोगे तो कैसे होगा, यहाँ पे समझो ये साठ प्लस ये बीस प्लस ये साठ प्लस ये बीस, इसका सूत्र भी होता है, आयत का परिमाप बराबर होता है two into L plus B, लंबाई प्लस चौड़ाई, लेकिन हम कोई सूत्र नहीं लगा रहे, तो ये साठ साठ एक सौ बीस हो जाएगा और ये बीस बीस चालीस, मतलब कि कुल मिलाकर के एक सौ बीस चालीस एक सौ साठ ना। समझ गए आप, समझ गए कि नहीं? हाँ, अगर कहीं थोड़ा बहुत मिस्टेक है तो ध्यान देना, फिर से समझ लेना, वैसे मिस्टेक कहीं नहीं है। ये छः छः बारह और ये दो दो चार, चार दो छः, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अब खर्चा निकालेंगे, क्या कुल खर्चा लिखो, फ्रेम करवाने का कुल खर्चा बराबर, नीचे मुझे लग रहा छुप जाएगा तो मैं नीचे नहीं लिखूंगा, आ, मुझे जहां तक प्रीव्यू दिख रहा है दूर तो नीचे छुप जा रहा है। तो कुल खर्चा कितना हो जाएगा आप लोग लिख लेना, कुल खर्चा बराबर 150 गुणा तीन, मतलब कि पंद्रह तिया पैंतालीस, पंद्रह तिया पैंतालीस कितना, चार सौ, चार सौ पचास रुपया आएगा मनु वाली तस्वीर में, वो जो चित्र इन्होंने बनाया था फ्रेम करवाने का। और इसके में कितना आएगा भैया, कुल खर्चा बराबर लिखना 160 गुणा तीन, चूंकि तीन रुपया प्रति, आ, तीन रुपया वर्ग सेंटीमीटर के स्क्वायर के हिसाब से जो है वो था ना, हम्म, तीन रुपया स्क्वायर, हम्म, क्या था यार, ये ऐसे था, यहाँ देखो पहले तीन रुपया पर सेंटीमीटर स्क्वायर था, हाँ तीन रुपया पर सेंटीमीटर स्क्वायर खर्चा इसमें लग रहा था। और इसका टोटल जो परिमाप आया था वो कितना आया था, 160 आया था ना। अब देखो अभी पूरा आगे बात करते हैं, ध्यान से समझना, यहाँ पे कोई दिक्कत है तो बता देना। सोलह तीन अड़तालीस, इसमें आ जाएगा चार सौ अस्सी रुपया। ये हम क्यों कर रहे हैं, इसमें अभी और भी चीज़ें सीखनी है, ध्यान से देखो समझो आगे क्या होता है। आगे भी पूछ रहा है कि फ्रेम पर कुल व्यय या खर्च जानने के लिए उसका परिमाप निकालकर उसे फ्रेम कराने की दर से गुणा करेंगे। वो तो मैंने सब कर दिया, आपके सामने आ गया दोनों का अलग अलग। नीचे यहाँ पे 480 आया, अगर नहीं दिख रहा है तो बिल्कुल टेंशन मत लेना। आ, मैं हमारी ये कोशिश है कि कुछ भी छुपे ना, आपको सब दिखे क्लियरली। तो बचवा ये इसके सामने भी कर सकते हो तुम, 160 गुणा तीन करोगे, आ, नीचे में लग रहा नहीं दिख रहा था इस वजह से मैं लिख रहा हूँ। ये 480 आएगा, कितना आएगा? 480 रुपये आएगा, ठीक है। उधर साइड भी मुझे लग रहा थोड़ा काट दे रहा है, चलो जाने दो, आप समझ गए ना मतलब। तो मैं दिखा देता हूँ जहाँ भी थोड़ा सा जा रहा है बाहर उसको भी आप लिख लीजिए, नोट कर लीजिए, बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना है, बस कोशिश करते रहिए, लगे रहिए, सब कुछ बेहतर होगा, ठीक है। Okay good. और थोड़ा मैंने और दूर कर दिया कैमरा, दिख तो रहा होगा वैसे क्लियरली, कोई बात नहीं है। चलिए तो ये हो गया, इसमें किसी को कोई आपत्ति नहीं ना, कोई परेशानी हैरानी नहीं ना। चलिए आगे देखिए, हाँ आगे इसमें और भी क्या लिखा है, लेमिनेशन पर कुल व्यय जानने के लिए उसका क्षेत्रफल ज्ञात करके लेमिनेशन कराने की जो दर है उससे गुणा करेंगे, ठीक है, बात समझ रहे हो ना। और हाँ एक चीज़ इसमें थोड़ा मिस्टेक से दिया है, गलत गलत दिया है, ये सेंटीमीटर square नहीं दिया होगा, ये जो मैंने डाटा जो हमें मिला है इन्होंने टाइपिंग में थोड़ा मिस्टेक किया है। ये केवल तीन रुपया पर सेंटीमीटर खर्चा रहेगा, तीन रुपया पर सेंटीमीटर खर्चा रहेगा। चूंकि ये जो आंसर आ रहा है आपका, ये जो कुल मिला के आपका परिमाप आ रहा है, ये केवल सेंटीमीटर में आएगा, ये square में नहीं आएगा, क्योंकि यहाँ पे कहीं मल्टीपल नहीं हो रहा है इनका, आपस में सब जुड़ रहे हैं बस। ये भी क्या आएगा, सेंटीमीटर में ही आएगा, square में आएगा नहीं। अगर आपका ये रेट square में दिया, इसका मतलब ये गलत दिया है। square में हाँ, उसमें जहाँ क्षेत्रफल की बात हो रही वहां पे दिया जा सकता है, जरूरी भी है। अगर इसका परिमाप की बात करें और ये चीज अगर आपको square में ना दिया हो तो वहां गलत दिया है वो। ये चीज आपको थोड़ा कॉमन सेंस से भी समझना पड़ेगा। वैसे अगर आपको कहीं मिलता है तो सही ही दिया होगा, गलत नहीं दिया होगा, ठीक है। आगे चलें, अब देखो समझो आगे इसमें और ये भी पूछ रहा है कि यदि इसे लेमिनेशन कराने का जो दर है वो दो रुपया प्रति सेंटीमीटर है, ये सही है, दो रुपया प्रति सेंटीमीटर के हिसाब से इसको लेमिनेशन कराया जाना है। तो ये बताओ लेमिनेशन कराने का कुल खर्चा कितना आएगा, जल्दी से सभी बता दो फटाफट कमेंट करके, सभी बच्चे बताएंगे, कोशिश कर लो, चलो जल्दी करो भाई। अगर इस वीडियो को आप यूट्यूब पे या फेसबुक पे डेमो के रूप में देख पा रहे हैं तो आपसे निवेदन है कमेंट जरूर करें। और हाँ, अगर आपने रेगुलर क्लास लिया है तब आपको कुछ नहीं करना, कमेंट कमेंट आपको सिर्फ और सिर्फ नोट्स बनानी है मेहनत करके और फटाफट पढ़ना है। अगर कोई प्रकार का डाउट है, आपको नंबर दिए गए होंगे हमारे, आप कांटेक्ट करिए, डायरेक्ट हमसे बात करिए और अपने डाउट को पूछिए, मतलब भेजिए व्हाट्सएप पे। लेकिन उसके लिए शर्त होती है कि आपको पिछला वीडियो सीरियल से देखना होगा। ये नहीं कि तुम आए क्लास लिए पांच वीडियो देखा, फिर पंद्रहवां देखने लगे, फिर बीसवां देखने लगे, बीच बीच में छोड़ छोड़ के दौड़ोगे ना, फिर नहीं हो पाएगा। इसलिए सीरियल से देखना है, मेहनत करनी है, सिखानी हमारी गारंटी है। आगे देखो।
अब क्या बात हो रही, हमने फ्रेम वाली कहानी समझ लिया, अब बात करते हैं लेमिनेशन का। भैया मान लो ये रवि शंकर और मनु का क्या है, ये चित्र है, आकृति है, और इसमें उन्होंने क्या किया, फिगर में बनाया है, ऊपर पूरा लेमिनेशन कराना है। इसका खर्चा कैसे निकालेंगे, इसके लिए हम क्या निकालेंगे, क्षेत्रफल। ठीक है, तो इस आकृति का क्षेत्रफल निकालेंगे, आप जानते हो क्या होगा, क्षेत्रफल बराबर होता है लंबाई गुणे चौड़ाई। किसी भी आकृति का क्षेत्रफल वो भाग होता है जितना उस आकृति द्वारा घिरा होता है। आप समझ रहे हो ना, जैसे आपका घर जिस मोहल्ले में बना है, जितनी दूर में आपका घर बना है उस मोहल्ले में, वो आपके घर का क्षेत्रफल है। समझ रहे हो ना। जैसे हम खड़े हैं, जहां पर हम पढ़ा रहे हैं, ये एक कमरा है, कमरे की चारों तरफ दीवार है, तो हमारे कमरे में जो कुल जगह है, जहाँ पे कैमरा रखा है, लैपटॉप रखा है, हम खड़े हैं और हमारे मित्र लोग हैं, कुर्सी वगैरह है, कुछ कूड़ा कबाड़ा रखा है, वो कहाँ है, कमरे के क्षेत्रफल के अंदर में ही है, बाहर नहीं कि यहाँ दीवार के उधर रखा है पड़ोसी घर में। समझ रहे हो ना। तो ये होता क्षेत्रफल। तो क्षेत्रफल निकालने के लिए हम क्या करते हैं, सिर्फ और सिर्फ लंबाई और चौड़ाई का गुणा करते हैं। ओनली वन लंबाई और चौड़ाई का गुणा करते हैं, मतलब आयत का क्षेत्रफल बराबर होता है एल इंटू बी कहें, L into B, L means length, B मतलब ब्रॉड। तो क्षेत्रफल निकालेंगे तो 40 और ये 35 गुणा कर लो आप, चार पंचे बीस, पहले तो एक जीरो ऐसे लिख लोगे, चार पंचे बीस, चार तीन बारह दो चौदह, ये चौदह सौ सेंटीमीटर स्क्वायर। इसका भी क्षेत्रफल निकाल लोगे बचवा, तो लंबाई गुणे चौड़ाई कर लोगे इसका भी। में किसी को कोई आपत्ति नहीं है ना, कोई प्रकार की हैरानी परेशानी अगर होगी तो बता देना, बिल्कुल भी टेंशन मत लेना आप, ठीक है। ओके गुड, वेरी गुड। चलिए, तो लंबाई इसमें कितना दी है 160, चौड़ाई कितना दी है 20। इस तरह से फाइनल में आपका आ जाएगा सोलह दूना बत्तीस, तीन सौ बीस सेंटीमीटर स्क्वायर। कितना आया? क्यों ये छोटा आया क्या? ना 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 ना, गलत हो गया, ऐसा हो ही नहीं सकता है। अरे ये सोलह दूना बत्तीस, दो जीरो रहेगा ना, एक शून्य तो इधर है, एक उधर है ना, ये ये बत्तीस सौ आएगा, ये चौदह सौ आएगा, ठीक है। इतना बात पक्की है ना। तो भैया हो दो रुपया प्रति सेंटीमीटर स्क्वायर, इसका क्या है, कराने का खर्चा है, तो कर लो ना। ये सेंटीमीटर स्क्वायर है, आर स्क्वायर आया ना, दो रुपया है, दो से गुणा कर लो, आ जाएगा, हो जाएगा, ठीक है। ओके, कोई समस्या है तो बता देना, बिल्कुल भी टेंशन मत लेना। इस तरह से आपका ये जो है हो चुका है। कुछ और भी एग्जाम्पल आप सीख लीजिए, कुछ और भी एग्जाम्पल सुन लीजिए कर करके और खुद से बताना। चलो सुनिए, क्षेत्रफल और परिमाप कहाँ कहाँ यूज करते हैं सुनिए। हमारे सामने आप एक बोर्ड देख रहे हो, देख रहे हो ना बोर्ड। इस बोर्ड पे ऊपर एक बाउंड्री है, मतलब जहाँ पे लकड़ी का पट्टी लगी, मैंने कई बार आपको दिखाया है, नीचे भी लगी है, चारों तरफ लगी है।
तो ये बोर्ड कितनी जगह घेर रहा है? आप देखो ये बोर्ड दीवार में लगा है, मैं आपको दिखाऊँगा, हर चीज़ दिखाऊँगा बहुत अच्छे से, आपको समझ में आनी चाहिए, हमारी यही भरपूर कोशिश है। आप यहाँ पे अगर ध्यान से देखो बच्चा लोग, तो ये ऊपर देखो ये लकड़ी है ना, ऊपर यहाँ दीवार है, मतलब बोर्ड कहाँ तक है ये? ये बोर्ड जो है पूरा दीवार में नहीं है, ऊपर जगह भी है, इधर साइड देखो यहाँ बोर्ड का एरिया खत्म हो जाता है। हाँ, ये देखो इधर साइड बोर्ड का एरिया खत्म हो जाता है। अगर हम इधर साइड इसको मूव करें तो आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे, यहाँ तक बोर्ड है, इसके इधर देखो ये बोर्ड खत्म है। तो मतलब इस दीवार पे कुछ निश्चित भाग पे ये बोर्ड लगा है ना, ऐसा तो नहीं कि पूरी दीवार में बोर्ड लगा है, लेकिन आपको नहीं एहसास होता चूंकि हम केवल और केवल फोकस करते हैं जहाँ पर, वहीं उतना ही चीज़ें दिखती हैं, इस वजह से आप नहीं समझ पाते हो। ठीक है, अब देखो आगे मतलब की बात आप सभी समझते चलो, आगे मतलब की बात क्या समझना है वो देखो। हम बात कर रहे हैं किसकी, हम बात कर रहे हैं आपको क्षेत्रफल और परिमाप के बारे में बता रहे हैं। तो ये जो बोर्ड है, अगर हम बोलें कि इस बोर्ड पे हमें क्या करना है, जो चारों तरफ बाउंड्री है बोर्ड पे स्टील की पट्टी लगवाना है, तो हम दुकान पे जाएंगे अगर, तो हमें इस बोर्ड का क्या निकालना होगा, मतलब क्या डाटा देंगे उस दुकानदार को कि हमें कितना चाहिए, इसका क्षेत्रफल निकालेंगे कि परिमाप, ये बताना। ठीक है, क्षेत्रफल निकालेंगे कि परिमाप निकालेंगे ये बताना, सभी कमेंट करके बताना। ठीक है, और हाँ एक चीज और सुन लो, अगर इसी बोर्ड पे हम ये सोचें कि भैया हमारे कमरे में पुताई रंगाई हो रही, इस पे छिट्टा पिट्टा ना पड़ जाए, इसको हम ढक दें, क्या करें, किसी चीज़ से ढक दें, किसी कपड़े से या कोई चीज़ से, कि मतलब कहीं छिट्टा पिट्टा ना पड़े। तो ये बताओ उस कपड़े का क्या मतलब लंबाई चौड़ाई या ऊंचाई कैसे क्या होगा जिससे हम इसे ढक सकें, उसके लिए हम क्या निकालेंगे ये बताओ, क्षेत्रफल या परिमाप। देखो मैं इसका भी बता दे रहा हूँ, अगर हमें चारों तरफ बाउंड्री के इस बोर्ड में कोई चेंजिंग करवानी है, ऊपर नीचे चारों तरफ, तो हम इसका परिमाप निकालेंगे। अगर हमें इसको ढकना है पूरा पूरा कि किसी कपड़े से ढक दे, दिखाई ना पड़े ये बोर्ड है, तब हम इसका क्षेत्रफल निकालेंगे। समझ रहे हो ना? और एग्जाम्पल समझ लो, एक आयताकार क्यारी के चारों ओर बाड़ लगाने के लिए आवश्यक तारों की लंबाई क्या होगी, आप सभी बताओ। चलो, एक क्यारी के चारों तरफ बाड़ अगर लगाना है, क्यारी मतलब जान रहे हो, फुलवारी, बाग बगीचा जिसे बोलते हैं। बाड़ लगाना मतलब आजकल आपको पता है जंगली जानवर और ये गौ माता गौ पिता जो है बहुत परेशान किए किसानों को, सब खा जाते हैं, तो इस वजह से किसान लोग बाड़ लगा के अपनी सुरक्षा करते हैं फसलों की। तो बाड़ अगर लगाना है तो उसके लिए दिए गए खेत या दिए गए उस जो भी आपका मतलब क्षेत्र मतलब है, खेत है या जगह है किसी भी प्रकार की, उसका आप क्या करोगे, परिमाप निकालोगे, क्षेत्रफल नहीं निकालोगे। अगर आपको खेत में खाद डालनी है, देखो दोनों का अंतर एकदम खोपड़ी में बसा लो। अगर आपको खेत में खाद डालनी है, सरसों बोई गई खेत में या खेत में गेहूं बोया है, खेत में अगर हमें खाद डालनी है तब हम दुकानदार से ये बोलेंगे कि इस खेत में कितनी मतलब खाद लगेगी, हमारे क्षेत्र का जो क्षेत्रफल है वो बता दो उसको 1800 सेंटीमीटर square है, 1800 सेंटीमीटर बहुत ज़्यादा तो नहीं होगा, तो बता दो कि 2000 मीटर square है, 2000 मीटर बहुत हो जाएगा फिर। हाँ, या लोग खेत की जो बात करते हैं वो एकड़ में करते हैं, हेक्टेयर में करते हैं, है ना।
तो यहाँ पे क्या करोगे, अगर खेत में खाद डालनी है तो आपको क्षेत्रफल निकालना होगा खेत का, अगर आपको खेत के चारों तरफ़ बाड़ लगानी है तो आपको परिमाप निकालना होगा। समझ गए ना? एक आयताकार स्विमिंग पूल है, उसको ढकने के लिए कितनी प्लास्टिक की आवश्यकता होगी? आप बताओ इसके लिए क्या करोगे? क्या करोगे इसके लिए? क्षेत्रफल निकालोगे या परिमाप निकालोगे? जरा सोच के बताओ। इतना तो आप लोग कर ही सकते हो, इसमें तो कोई बड़ी बात है नहीं बचवा। हाँ, इसमें कोई दिक्कत नहीं है ना? ठीक, ओके, आगे बढ़े। चलिए एक और बताइए, एक आठ बाई चार फीट लंबी चौड़ी पलाई खरीदने के लिए कितना रुपया खर्च होगा? यदि पलाई का जो रेट है वो पचास रुपया प्रति वर्ग फीट है, तभी बताना। मैंने सवाल किया कि एक आठ मीटर लंबी और चार मीटर चौड़ी प्लाईवुड खरीदनी है। अरे प्लाई जिसमें बोर्ड ये बना है, इसमें भी पीछे प्लाई लगी, लकड़ी लगी है। तो बताओ इसकी लंबाई आठ है बचवा, ये चार है बाबू, तो इसको हमें खरीदने के लिए कुल कितना खर्चा, मतलब कितना रुपए देना पड़ेगा, जबकि इसका जो रेट है वो पचास रुपया पर वर्ग फीट है। ठीक है, वर्ग फीट है, ये भी फीट में ही दिया है। कैसे निकालोगे पता है? कमेंट करके बताना। चलो कर लोगे ना? सभी कर लेंगे भैया, सिंपल सी बात है। पलाई खरीदेंगे तो हम पलाई का किनारे किनारे का भाग तो नहीं लेके आएँगे ना, लेके आएँगे डंडा बजाएँगे, पूरी पलाई लाएँगे ना, पूरी पलाई लाएँगे ना, तो पैसा तो पूरा देना पड़ेगा ना। तो हर एक वस्तु का अलग अलग सिस्टम होता है। अगर आप कपड़ा खरीदने जाते हो उसमें कहते हैं अर्ज मिलती है। अर्ज जानते हो? जैसे कपड़े में अगर थान वाला कपड़ा आप खरीदो कभी, आजकल तो फैशन की इस दुनिया में फटा वटा जो रहता है उसको लोग ज़्यादा पसंद करते हैं, यहाँ फटा, यहाँ फटा, यहाँ फटा, पैर पे फटा, कुल फटा रहता है, ज़्यादा अच्छा लगता है। लेकिन एक्चुअली बात क्या है ना कि जो लोग कपड़ा सिलाते हैं, आज तो बहुत कम इसका चलन हो गया, लेकिन हम लोग अभी भी सिलाते हैं। तो लोग कपड़ा जब खरीदते हैं तो कपड़े में लंबाई नापता है वो दुकानदार, मतलब कितना मीटर आपको लेना है, उसकी एक निश्चित चौड़ाई पहले से होती है। तो उसमें क्या करते हैं, वो जितना रेट बताते हैं उसी में वो सब इंक्लूड किए रहते हैं। आपको सिर्फ और सिर्फ लंबाई का रेट बताते हैं कि तीन सौ रुपया मीटर है, आठ सौ रुपया मीटर है, हज़ार रुपया मीटर है, दो सौ रुपया मीटर है, सौ रुपया मीटर है, अलग अलग होता है।